चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। लास्ट क्लास में हमने atoms and molecules के अंदर कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स के बारे में पढ़ लिया था। हमने आयंस समझ लिया था, आयंस क्या होते हैं, हमने चार्ट देख लिया था आयंस का कैसे है, पॉलीएटॉमिक आयंस, सिंपल आयंस, साथ ही साथ हमने कटायन, अनायन, ये सब बातें भी कर ली थी। और valency के बारे में भी मैंने थोड़ा बहुत आपको आइडिया दे दिया था, और बट मैंने बोला था कि मैं जब भी ये सेशन लूँगी तो मैं फिर से आपको एक बार एक्सप्लेन करूँगी कि valency क्या है। ठीक है, मैं एक बार फिर से आपको फटाफट एक्सप्लेन कराती हूँ। देखो, मैं valency बेटा दो केस में लेके चलती हूँ, मेटल के केस में लेके चलूंगी और नॉन मेटल के केस में लेके चलूंगी। ठीक है, मेटल के केस में क्या है भाई valency और नॉन मेटल के केस में भाई valency क्या है, दोनों के बारे में मैं आपको समझाती हूँ। देखो, कुछ मेटल, मेटल का नाम बताती हूँ। जैसे बात हो गई सोडियम की, ठीक है, सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है बेटा 11। ठीक है, मैंने आपको लास्ट क्लास में सिखाया था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना, के एल एम सिखाया था ना लास्ट क्लास में। के की मैक्सिमम कैपेसिटी होती है 2, बाकी की होती है 8 और इसमें आ गया 1, 11 हो गया। बात करते हैं मैग्नीशियम की, एटॉमिक नंबर होता है बेटा 12, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो 2 8 2। बात करती हूं एल्यूमिनियम की, जिसका एटॉमिक नंबर होता है 13, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो 2 8 3। ठीक है, अब ध्यान से देखेंगे, सबसे पहले नजर कहाँ डालनी है, नजर डालनी है आपको आउटर मोस्ट सेल पे, नजर डालनी है आपको आउटर मोस्ट सेल पे। सबका आउटर मोस्ट ये हुआ, ठीक है। दो चीज याद रखना, कोई पूछता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, कोई पूछेगा कि भाई आइडेंटिफाई या write the number of valence electrons in case of sodium, in case of aluminium. Valence electron का मतलब होता है जो इलेक्ट्रॉन सबसे आउटर मोस्ट सेल में होता है उसको हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। जैसे सोडियम का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, 1 है। मैग्नीशियम का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, 2 है। एल्यूमिनियम का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, 3 है। वैलेंस इलेक्ट्रॉन का मतलब ही होता है the number of electron which is present in the outermost cell. ठीक है, अब valency के बारे में बात करते हैं। ठीक है, मेटल के केस में बेटा, मेटल के केस में जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वैलेंस सेल में, जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वैलेंस सेल में, वही उसकी valency भी हो जाती है। जैसे मैं पूछूं सोडियम की valency कितनी होगी, तो बच्चे मुझसे बोलेंगे सोडियम की valency होगी 1, क्योंकि वैलेंस सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, 1। कोई पूछे मैग्नीशियम की valency कितनी होगी, तो वैलेंस सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, 2, तो मैग्नीशियम की valency हो गई 2। कोई पूछे एल्यूमिनियम की valency कितनी होगी, तो वैलेंस सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, 3, तो वैल-, तो valency हो गई 3। ठीक है, यानी मेटल के केस में जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं आउटर मोस्ट सेल में, वही उसकी valency हो जाती है। वेरी सिंपल। ठीक है, नॉन मेटल के बारे में बात करते हैं, आ जाइए। ठीक है, नॉन मेटल के बारे में बात करते हैं, जैसे कार्बन के बारे में बात करते हैं। कार्बन का एटॉमिक नंबर 6 होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूं तो 2 और 4। ठीक है, टू और फोर आ गए, बस सेटिस्फाई हो गया, टू इसमें और फोर इसमें, टू सिक्स हो गया। एल शेल की जरूरत ही नहीं है मुझे इसमें। बात करते हैं नेक्स्ट, आ जाओ हम बात किसकी करें, ऑक्सीजन की। एटॉमिक नंबर इज एट, ठीक है, के और एल, के और एम, ठीक है, के एल, सॉरी एल छूट गया बेटा, एम लिख दिया मैंने यहाँ पे, सॉरी सही बोला। यहाँ पे के एल, एल में कितने होंगे फोर, और यहाँ पे एल में, यहाँ पे के में होंगे टू, यहाँ पे हो जाएंगे सिक्स। एक और ले लेते हैं हम एग्जाम्पल, किसका ले ले मैं एग्जाम्पल ले लेती हूँ मैं नाइट्रोजन का, एटॉमिक नंबर इज सेवन, के सेल में आ गए मेरे टू, एल शेल में आ गए मेरे फाइव, ठीक है। और एग्जाम्पल ले लूँ, किसका ले लूँ भाई, क्लोरीन का ले लो, आ जाओ। एटॉमिक नंबर इज सेवनटीन, के सेल, एल शेल और एम सेल, टू एट सेवन। सबके आउटर मोस्ट सेल पे नंबर नजर डालते हैं। चलो आउटर मोस्ट ये हो गया, आउटर मोस्ट ये हो गया, आउटर मोस्ट ये हो गया और आउटर मोस्ट ये हो गया। कोई पूछे वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं कार्बन में, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कार्बन में कितने हैं, फोर। वैलेंस इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन में कितने हैं, सिक्स। वैलेंस इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन में कितने हैं, फाइव। वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्लोरीन में कितने हैं, सेवन। जितने आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे वही क्या हो जाएंगे, उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। लेकिन बात करूं valency की तो ये वैसे नहीं होंगे जैसे हम मेटल में बोल रहे थे। अगर कोई पूछे ऑक्सीजन की valency कितनी है या कार्बन की valency कितनी है, तो आप मुझे फोर नहीं बोलेंगे इधर, आप मुझे सिक्स नहीं बोलेंगे इधर, इधर valency होगी जितने की कमी पड़ रही है। आराम से समझो, हड़बड़ा के समझने वाला खेल नहीं है ये। इधर बात करते हैं, ठीक है, कार्बन के केस में सबके सबके में एट होना चाहिए, यही मैंने सिखाया आपको ऑक्टेट रूल, मैंने आप लोग को ऑक्टेट रूल ही सिखाया। जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, मैंने आपको ऑक्टेट रूल में क्या सिखाया कि आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए स्टेबिलिटी के लिए, एट होने चाहिए। कितने की कमी है भाई, तो इसकी कमी है एट माइनस फोर, तो कमी हो गई कितनी, फोर इलेक्ट्रॉन्स की, यानी कार्बन की valency कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी। ऑक्सीजन की valency की बात करते हैं, एट माइनस सिक्स, तो कितनी valency हो गई ऑक्सीजन की, टू हो गई। नाइट्रोजन की बात करते हैं, एट माइनस फाइव, valency कितनी हो गई नाइट्रोजन की, थ्री। क्लोरीन की बात करते हैं, एट माइनस सेवन, valency कितनी हो गई क्लोरीन की, वन। यानी आपको नॉन मेटल के लिए जितने की कमी हो रही है, eight minus number of electron present in the outermost shell उतना कर दोगे तो वो उसकी valency आ जाएगी, ठीक है। लेकिन मेटल के केस में कैसा था, जितने थे वही उसकी valency हो जा रही थी, बिल्कुल सिंपल सा है, ठीक है। एक चीज और, मेटल नॉन मेटल को पहचानेंगे कैसे, तो अगर किसी के आउटर मोस्ट सेल में, अगर किसी के आउटर मोस्ट सेल में वन इलेक्ट्रॉन है, टू इलेक्ट्रॉन है, थ्री इलेक्ट्रॉन है, तो वो किसके अंदर आ जाएंगे बेटा, मेटल्स के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। अगर एग्जाम में कोई सवाल ऐसा लिखा है कि X has atomic number 12, identify it is metal और नॉन मेटल, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के देखेंगे। आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे इसके, 2 आएंगे, यानी ये क्या है, मेटल है, ठीक है। अगर किसी के आउटर मोस्ट में 4 इलेक्ट्रॉन है, 5 इलेक्ट्रॉन है, 6 इलेक्ट्रॉन है और 7 इलेक्ट्रॉन है, तो वो किसके अंदर आ जाएंगे, आपके नॉन मेटल के अंदर आ जाएंगे, बिल्कुल क्लियर। और 8 है तो तब वो स्टेबल है, उसको कोई valency की जरूरत नहीं है, वो नोबल गैस के अंदर आ जाएंगे, ठीक है, जो इनर्ट होते हैं, जो किसी से रिएक्ट नहीं करते। तो सारा खेल आपको समझ में आया, valency कैसे निकालते हैं मेटल में और नॉन मेटल में, इतना आपके लिए क्लियर है। इसको पहले एक बार लिख लीजिए, अपने लैंग्वेज में समझ लो। मेटल के केस में लिखोगे, नम, मेटल लिख के ऐसे लिखोगे, मेटल लिख के लिखोगे, मेटल लेके लिखोगे number of electrons, number of electrons present in the, present in the valence cell, valence cell is equal to its valency, to valency. जितने वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे वही उसकी valency हो जाएगी, ठीक है। तो इतना पहले लिख लीजिए, उसके बाद हम आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। चलिए नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं। देखो valency समझने के बाद चैप्टर का आखिरी टॉपिक है, हम सीखेंगे क्या, राइटिंग केमिकल फॉर्मूला लिखना सीखेंगे, ठीक है। बहुत सारे लोग केमिकल फार्मूला सीखते हैं, भाई मैग्नीशियम क्लोराइड को बोलते हैं M G C L two. बहुत सारे लोग को सब बच्चे सोचते हैं रट के याद रख लेंगे, बट रटने वाला कोई सीन नहीं होता। हमें सीखना है कि जो केमिकल फार्मूला हम पढ़ते हैं इतने सालों से, ये बना कैसे, ठीक है, इसे बनाना सीखेंगे। कुछ रूल्स हैं बेटा, ये रूल ऐसे तो समझ में नहीं आएगा अगर मैं पढ़ दूं, मैं आपको बनाना सिखाऊंगी तो रूल अपने आप आपको समझ में आता जाएगा कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। बट सबसे इंपॉर्टेंट फिर वही चीज़ कि केमिकल फार्मूला आपको तभी आएगा जब आपको ये पूरा चार्ट याद होगा। अगर आपको ये चार्ट याद ही नहीं होगा तो आप केमिकल फार्मूला बना ही नहीं पाओगे, आप केमिकल फार्मूला समझ ही नहीं पाओगे कि कैसे आपको केमिकल फार्मूला करना है, ठीक है। पूरा चार्ट आपको याद होना चाहिए, इसमें सारे के सारे इंपॉर्टेंट ही हैं, कोई भी ऐसा नहीं है जिसको मैं साइड कर दूं और मैं बोलूं कि नहीं बेटा अगर ये साइड भी हो जाएगा तो आपका काम चल जाएगा, सब आपको याद होना चाहिए, ठीक है। पॉलीएटॉमिक भी आपको पता है कैसे, ठीक है। इसको जब भी केमिकल फार्मूला सीखेंगे आप अपनी कॉपी में इसको एक जगह खोल के रखेंगे। अभी तो खोल के रखोगे लेकिन एग्जाम में, एग्जाम में तो आपको याद करना ही पड़ेगा, तो याद करके ही चलेंगे, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल से सिखाती हूँ, देखो इसलिए मैंने यहाँ जगह खाली रखी है ताकि आप यहीं से देख के सीख जाएंगे कैसे बनाना है। चलो सबसे पहले बात करते हैं, अगर आ गया एग्जाम में कि write the chemical formula of sodium chloride, simple सी बात करते हैं, सारे बच्चों को आता है, ठीक है, बट लिखेंगे कैसे वो देखते हैं, ठीक है। सब सब समझो एग्जाम में सवाल आया write the chemical formula of sodium chloride, ठीक है।
सोडियम क्लोराइड। सुनो, सोडियम कहाँ है बेटा? Na। सबसे पहला काम क्या करना है, जो चीज आपसे पूछी गई उसका सिंबल लिख लो। सिंबल, इसलिए मैंने बताया सिंबल भी याद होना जरूरी है। तो मुझे पता है भाई सोडियम का सिंबल Na होता है और क्लोराइड का सिंबल क्या होता है, क्लोरीन से बना है क्लोराइड, तो क्लोराइड का सिंबल होगा Cl, ठीक है। सोडियम पे valency कितनी है बेटा? ये जो प्लस माइनस दिख रहा है ना, ये valency है। ये जो ऊपर नीचे नहीं, नीचे का नंबर नहीं, ऊपर का जो नंबर दिख रहा है ना, minus sign, minus sign, plus sign, two minus, two minus, ये सब उसकी valency है, ठीक है। सोडियम की valency कितनी है बेटा? प्लस है, तो आप क्या करो, इसके नीचे लिख दो प्लस। तरीका, क्लोरीन की valency कितनी है बेटा? चेक करो, क्लोराइड की valency माइनस वन, इसके नीचे भी लिख दो वन, ठीक है। कुछ स्कूलों में आपको बताया जाएगा कि आप सा-, आप चार्ज भी मेंशन करो, तो अगर आपके मन के ऊपर है, लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है ऐसा, चाहो तो यहाँ प्लस लिख लो, चाहो तो यहाँ माइनस लिख लो, ठीक है। मैं बिना लिखे भी बताती हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं, स्कूल में बता जा, बताया जाता है तो लिख लो। अब करना क्या है, क्रिस क्रॉस। अब करना क्या है, क्रिस क्रॉस। सोडियम पे कितना आ गया वन, क्लोरीन पे कितना आ गया वन। इसको ऐसे लिखो, सोडियम पे आ गया वन, क्लोरीन पे आ गया वन, ठीक है। वन लिखो ना लिखो, chemistry में वन लिखने की जरूरत होती नहीं है, तो वन वन तो कुछ है ही नहीं, वन वन तो हट गया, तो मेरे पास क्या बचा, सिर्फ एन ए सी एल, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, write the chemical formula of magnesium chloride, देखेंगे, ठीक है, सबको आता है लेकिन कैसे लिखना है वो सीखेंगे। मैग्नीशियम क्लोराइड का फॉर्मूला कैसे बनाएंगे, सबसे पहला क्या सिखाया मैंने बच्चों को, जो है पहले उसका सिंबल लिखो। मैग्नीशियम का सिंबल एम जी, क्लोरी, क्लोराइड का सिंबल सी एल, मैग्नीशियम की valency two plus two, chlorine की valency minus one. Criss cross कर दूं तो मैग्नीशियम पे आ गया आपका वन, क्लोरीन पे आ गया आपका टू। वन लिखो ना लिखो तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ M G C L two, ठीक है। और बात करते हैं, आ जाओ थोड़ा सा इरेज कर दूं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आ जाओ हम बनाते हैं सोडियम, नहीं हम बनाते हैं write the formula of magnesium carbonate, ठीक है। Write the formula of magnesium carbonate, write the formula of magnesium carbonate. ऐसा एग्जाम में सवाल आएगा आपके पास, ठीक है। क्या करना है, सबसे पहले जो पूछा है उसका सिंबल, मैग्नीशियम का सिंबल Mg, और चार्ट में से देखें कार्बोनेट का सिंबल CO3 two minus, ठीक है। तो सिर्फ लिखूंगी CO3, ठीक है। बहुत बड़ा जी हो गया, रुक जाओ, समझ में आई इतनी चीजें। valency लिखते हैं, मैग्नीशियम की valency प्लस टू और क्लोराइड की valency minus two, criss cross करेंगे तो मेरा बन जाएगा एम जी टू, ठीक है, और क्या बनेगा मेरा सी ओ थ्री टू। सुनना मेरी बात को, पहले दो चीज सुनना, दोनों सेम सेम है तो आप उसको सॉल्व कर दो, कट कर दो, ठीक है। अच्छा, तो मेरा सिंबल सिर्फ क्या बनेगा, मुझे ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं, मैं सिर्फ क्या लिखूंगी एम जी सी ओ थ्री, ठीक है, सिंपल सा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट मैं बनाती हूँ इसमें से अमोनियम सल्फेट, ठीक है, अमोनियम सल्फेट बनाते हैं। मैं थोड़ा सा इसको इरेज करती हूँ, सब आपको लिखवा दूंगी, डोंट वरी। नेक्स्ट हम बनाने, बनाना सीखेंगे अमोनियम, अमोनियम सल्फेट, ठीक है। अमोनियम का सिंबल बेटा एन एच फोर, ठीक है, एन एच फोर। सल्फेट कहाँ गया ढूंढो, sulphate S O four two minus, S O four, ठीक है। अमोनियम की valency कितनी है, प्लस वन, सल्फेट की valency कितनी है, माइनस टू, ठीक है। क्रिस क्रॉस करेंगे, आ जाओ क्रिस क्रॉस करते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, एन एच फोर पे क्या आ रहा है, टू आ रहा है ना, मैंने लिखा एन, मैंने लिखा एच, मैंने लिखा फोर। अब एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है, क्या ये सिंगल एटम है? नहीं, ये तो ग्रुप ऑफ एटम है ना, एक नाइट्रोजन है और चार हाइड्रोजन है। जब ग्रुप ऑफ एटम होता है बेटा तो उसको जो हमें फॉर्मूला देना होता है तो उसे हम ब्रैकेट में करके देते हैं, सिंगल एटम में ब्रैकेट करके नहीं देते। जैसे मुझे लिखना था मैग्नीशियम क्लोराइड, तो क्या मैंने क्लोरीन पे कोई ऐसा ब्रैकेट दिया था? नहीं दिया था, क्योंकि सिंगल क्लोरीन का एटम था। लेकिन यहाँ एक से ज्यादा एटम है तो मैं ब्रैकेट दे के लिखूंगी नीचे टू, ठीक है। सल्फेट पे क्या है, वन, तो सल्फेट पे, सल्फेट पे भी ब्रैकेट होता, लेकिन वन लिखो ना लिखो, तो मैंने सिर्फ एस ओ फोर लिखा। चीजें समझ में आई तुम लोग को धीरे धीरे, ठीक है। इसी तरीके से करना है तो सारा चीज सब सारा सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ये टेबल। ये टेबल याद होगी तो क्रिस क्रॉस करना आपके लिए कोई बड़ी चीज नहीं है। जब मेन फॉर्मूला लिखते हैं तो हम चार्ज नहीं लिखते हैं, ठीक है, इतना आपको याद रखना है बस। अब इस पे मैं कुछ सवाल देती हूँ। Atoms and molecules नाम का जो चैप्टर है बेटा ये यहीं पे खत्म होता है, ठीक है, इसके अंदर कुछ नहीं, बाद में मोल कॉन्सेप्ट शुरू हो जाता है, बट मोल कॉन्सेप्ट सिलेबस ही डिलीटेड है, तो यहाँ पे चैप्टर खत्म है। इसके कुछ क्वेश्चन करोगे तो तुम लोग को आइडिया लग जाएगा कि कैसे कैसे इसके सवाल आते हैं, ठीक है।